पहलवान विनेश फोगाट और बजरंग पूनिया के कांग्रेस में शामिल होने पर chattisgarh के उप मुख्यमंत्री अरूण साव ने कहा कि इससे पता चलता है कि विनेश फोगाट और बजरंग पूनिया किन के हाथों में खेल रहे थे। ये कांग्रेस की गोदी में खेल रहे थे, ये स्पष्ट तौर पर दिख रहा है। जहां तक भाजपा की बात है तो भाजपा हमेशा से न्याय के पक्ष में खड़ी होती रही है। विनेश फोगाट का आरोप बिल्कुल बेबुनियाद और निराधार है। जब वे राजनीतिक आधार पर इस प्रकार की बयानबाजी कर रहे हैं, आज वे कांग्रेस की प्रत्याशी बनी हैं, तो ये बताता है कि उनकी मानसिकता और सोच क्या है।
इससे पता चलता है कि ये दोनों खिलाड़ी विनेश फोगाट और बजरंग पूनिया किनकी हाथों में खेल रहे थे। ये देश के बेटा बेटियों के बजाय कांग्रेस की गोदी में खेल रहे थे, ये स्पष्ट रूप से दिख रहा है। और जहां तक बात है तो भारतीय जनता पार्टी में न्याय और कानून प्रक्रिया के हिसाब से कार्यवाही वहां होती है और भारत भारतीय जनता पार्टी हमेशा से न्याय के पक्ष में खड़ी होते रही है। इनका ये आरोप बिल्कुल बेबुनियाद और निराधार है। ये राजनीतिक आधार पर इस प्रकार की वो बयानबाजी कर रही हैं। आज जब वो कांग्रेस की प्रत्याशी बनी है तो ये बताता है कि उनकी मानसिकता और सोच क्या है।
सर जम्मू कश्मीर में भी चुनाव होना।
देखिए, उमर अब्दुल्ला नेशनल कॉन्फ्रेंस का एजेंडा क्या है, किन मुद्दों को लेकर आज वो चुनाव में के मैदान में है। वहां फिर से 370 स्थापित कराना चाहते हैं, जम्मू कश्मीर को फिर से आतंकवाद के हाथों में देना चाहते हैं, जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ वो न्याय करना चाहते हैं। जो हमारे वहां के समाज के लोग हैं, पिछड़े समाज के लोग जिनके 370 के कारण आरक्षण का लाभ नहीं मिल रहा था, फिर से उनके साथ वो अन्याय करना चाहते हैं। फिर से कश्मीर के नौजवानों के हाथों में वो पत्थर देना चाहते हैं। आज जब जम्मू कश्मीर विकास की ओर, तरक्की की ओर आगे बढ़ रहा है, कुछ परिवार की जागीर के बजाय आज वहां पर के नौजवान, वहां पर का उद्योग व्यापार फल रहा है। जिस प्रकार से वह जम्मू कश्मीर का क्षेत्र विकास की ओर आगे बढ़ रहा है, जिस प्रकार से पर्यटक आ रहे हैं, ये उन्हें हजम नहीं हो रहा है और इसलिए इस प्रकार की वो बातें कर रहे हैं। आज जम्मू कश्मीर की जनता समझ गई है, वो विकास के साथ हैं और निश्चित रूप से उनका आशीर्वाद भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा।